जय श्री कृष्ण, केम छो बधा मजामा। बहुत सारे व्यूअर्स, मेरे सब्सक्राइबर, मेरे फॉलोअर्स जो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करते हैं वो मुझे बार बार पूछते रहते हैं कि आप कहाँ से हो, तो मैं गुजरात से हूँ। इसलिए ज़्यादातर मैं Gujarati Recipe बनाती रहती हूँ। तो चलिए आज फिर से एक और Gujarati Recipe बनाते हैं जो टेस्ट में बहुत ही बढ़िया लगती है और गुजरात में हर घर में ये बार बार बनती है, क्योंकि इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये टेस्ट में बहुत ही बढ़िया लगती है, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आज हम बनाएंगे sukhdi. तो sukhdi बनाने के लिए यहाँ पे हमें चाहिए आटा। तो ये मैंने गेहूं का आटा ले लिया है बारीक वाला, जिससे हम रोटियाँ बनाते हैं। तो इसे मैंने पहले छान लिया है। चलिए अब एक मोटे तले वाली कढ़ाई निकाल लेते हैं और एक कटोरी ले लेते हैं। तो आपके घर में जो भी कटोरी है, जो भी मेज़रमेंट के लिए कटोरी आप यूज़ करते हो तो वो ले सकते हो। तो यहाँ पे मैंने कटोरी के नाप लिया है ताकि सारे लोग इसे इजीली बना सकें। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी भर के घी लिया है। ये घी इस तरह का होना चाहिए, मेल्टेड नहीं होना चाहिए। अगर आपके पास मेल्टेड घी है तो आप थोड़ा सा घी ज़्यादा लें। तो एक कटोरी घी ले लेंगे और उसे डाल देंगे कढ़ाई में और घी को अच्छे से गर्म होने देंगे। घी बराबर से गर्म हो जाए उसके बाद ही हम इसके अंदर आटा ऐड करेंगे। तो आटा हमें यहाँ पे डेढ़ कटोरी लेना है, क्योंकि हमने घी एक कटोरी भर के लिया है तो आटा हम ले लेंगे डेढ़ कटोरी। और आटे को आप डाल देंगे घी के अंदर, क्योंकि घी अच्छे से गर्म हो गया है। गैस की फ्लेम को हमें एकदम लो रखना है, बिल्कुल भी हाई नहीं रखेंगे। अगर हाई फ्लेम पे हम इसे भूनेंगे तो आटा हमारा जल जाएगा। तो ये लीजिए डेढ़ कटोरी आटा मैंने इसके अंदर ऐड कर लिया है। अब एकदम लो फ्लेम पे हमें इसे भून लेना है तकरीबन पाँच से सात मिनट। तो पाँच से सात मिनट में ये आटा अच्छे से भून जाएगा। तो आटा भून गया है कैसे हमें पता चलेगा? तो आटे का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, वो गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, तब तक हमें उसे भून लेना है। तकरीबन पाँच से सात मिनट में ये आटा अच्छे से भून जाएगा। तो ये देखिए आटे का कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है, वो गोल्डन ब्राउन कलर का हो गया है और आटे में से अच्छी सी खुशबू भी आने लगी है। चलिए अब गैस की फ्लेम को हम ऑफ कर लेंगे। अब फ्रिज से मैं लेके आ गई हूँ दूध, मतलब कि दूध के ऊपर जो मलाई आती है उसका हमें यूज़ करना है यहाँ पे। अगर आपके पास इस तरह की मलाई नहीं है तो आप फ्रेश क्रीम भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच भर के दूध की मलाई डाल दी है और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो हमें इसे एक से दो मिनट इस तरह मिक्स कर लेना है ताकि मिक्सचर थोड़ा सा ठंडा हो जाए। और अब इसके अंदर थ्री फोर्थ कटोरी यानी कि पौना कटोरी जितना हम गुड़ डाल देंगे। तो गुड़ यहाँ पे हमें एकदम बारीक चॉप करके लेना है, एकदम बारीक कट करके लेना है ताकि गुड़ फटाफट से इसके अंदर मेल्ट हो जाए। और इसे हमें इस तरह लगातार चलाते रहना है। तो आपको लगेगा ये मिक्सचर बहुत ही लूज़ है, लेकिन थोड़ी देर में आप देखोगे कि ये मिक्सचर फटाफट से गाढ़ा होने लगेगा। वीडियो को मैंने बिल्कुल भी स्किप नहीं किया है ताकि आपको समझ में आए कि ये मिक्सचर किस तरह गाढ़ा हो रहा है। तो आप देख सकते हो कि मिक्सचर धीरे धीरे गाढ़ा हो रहा है। तो इसे हमें इस तरह मिक्स करते जाना है। चलिए अब मिक्सचर अच्छे से गाढ़ा हो गया है, गुड़ भी थोड़ा सा मेल्ट हो गया है। अब गैस की फ्लेम को हमें दोबारा ऑन करना है और एकदम लो फ्लेम पे हमें इसे फिर से दो से तीन मिनट तक के लिए भून लेना है, क्योंकि इसके अंदर हमने दूध की मलाई डाली है। तो अगर आप इस तरह दो से तीन मिनट बाद में नहीं भूनोगे तो ये जो sukhdi है वो अच्छे से जमेगी नहीं, मतलब कि बिखर जाएगी। तो ये स्टेप को आप बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए sukhdi हमारी एकदम रेडी है। अब इसे हम थाली में ठार देते हैं, मतलब कि इसे थाली में हम सेट कर लेते हैं। तो इस तरह तावेता की हेल्प से इसे हमें ऊपर से प्रेस करना है और sukhdi को हमें सेट कर लेना है। और अब चाकू की हेल्प से इसके अंदर हम कट लगा लेंगे। तो हमारे यहाँ जन्माष्टमी से पहले जो छठ आती है उस दिन हम बहुत सारा खाना बनाते हैं और ये sukhdi भी बनाते हैं और सातम के दिन ये sukhdi हम शीतला माँ को प्रसाद के तौर पे चढ़ाते हैं। तो ये लीजिए एकदम सॉफ्ट और टेस्टी sukhdi बन करके रेडी है। तो आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना और अगर रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक भी कर देना। चलिए मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।